कई बार हम इस तरह के सूट्स खरीद लेते हैं जो थोड़े सेमिस्टेश्ट होते हैं और उनका गला पहले से ही बना होता है जैसे कि ये सूट है इसका गोल गला बना कर पहले से ही पाइप इन इसके उपर की हुई है और इस तरह के कपणों पर लाइनिंग लगाना बहुत इसी तरीका में आपके साथ शेयर करूंगी तो ये देखिए सबसे पहले हमें लाइनिंग के उपर बिल्कुल सेंटर में गले को रख लेना है बिल्कुल सेंटर बनागे रखना है और इस तरह चौक की मदद से हमें गले को ड्रॉ कर लेना है ये देखिए बिल्कुल साइड की तरफ इस तरह शिफ्ट कर देना है देखिए जहां पर हमने ये गला ड्रॉ किया था बिल्कुल उसके उपर ये लेफ्ट साइड वाला शोल्डर मैंने उठा के रखा है इस तरह और जो हमने गले की शेप ड्रॉ की थी ना बिल्कुल उसके उपर उपर हमें इसको देख लिजेगा कि जो center वाली क्रीज है लाइनिंग की वो गले के center तक आनी चाहिए ये देखिए इस तरह और इसी तरह से हमें पूरा गला stitch करना है ड्रॉ किये हुए गले के ऊपर ही हमें इस तरह से इसको sil देना है ये देखिए इस तरह तो यहाँ पर इसको मैंने अच्छे से सिल दिया अब हमें पीछे से इसका कपड़ा काटना है यह देखे लाइनिंग के उपर कुछ इस तरह का यह दिख रहा है और अब हमें इसको काट देना है आधा आधा इंच कपड़ा मैंने छोड़ा है लाइनिंग वाला और एक्स्ट्रा काट दिया है अब हम लाइनिंग के उपर छोटे छोटे कट्स लगाएंगे कट्स हमें लाइनिंग के उपर ही लगाने हैं यह देखिए गले के उपर कट्स नहीं लगाने, सिर्फ लाइनिंग वाले कपड़े के उपर कट्स लगाने है इस तरह, कट्स लगाते हुए इस चीज का भी ध्यान देना है कि धागा ना कटने पाए जिससे हमने सिलाई लगाई थी अब हम इसको पलट देंगे, इस तरह और बहुत इजी तरीके से ये लाइनिंग अटैच हो गई है इसके उपर एक बार लाइनिंग अटैच हो जाए, उसके बद आप चारू तरफ सिलाई लगा कि अच्छे से लाइनिंग को कमीज के साथ अटैच कर लीजेगा और इस गले को attach करने के बाद आप अच्छे से इसे प्रेस भी कर लिजेगा ताकि lining अच्छे से set हो जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी finishing से ये neck design बना है उल्टी तरफ भी देखिए कितनी finishing आई है ये देखिए बहुत easy तरीका है ये ready made suit के उपर lining attach करने का और बहुत ही finishing से lining attach हो जाती है तो guys आज के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे like कीजेगा और मेरे channel naughty stitches को ज़रूर subscribe कीजेगा subscribe की बटन के साथ bell icon को भी जरूर दबा लीजेगा ताकि आपको मेरे सबी वीडियो की update सबसे पहले मिल सकें तो guys thank you so much for watching bye bye